थंबनेल पर सही सुना, जितनी गिरावट होनी थी इस शेयर में हो चुकी है। और यहाँ पर हम एक बार देख भी लेंगे कि कंपनी में कितनी गिरावट हो चुकी है। ये आप देख रहे हो अट्ठासी परसेंट की इस शेयर में गिरावट हो चुकी है। और यहाँ से आप देखोगे तो कंपनी ने रिटर्न कितना निकाल के दिया था, कंपनी ने रिटर्न भी काफ़ी अच्छा खासा रिटर्न निकाल के दिया है, 508% का रिटर्न 2018 से 2021 तक। तो जब कंपनी ने अच्छा खासा रिटर्न निकाल के दिया तो गिरावट होना तो उसमें बनता ही था। और उसके अलावा कंपनी में और भी बहुत सारी चीज़ें हुई थी, सेल्स में गिरावट आई थी और नेट प्रॉफिट में भी गिरावट हुई थी, ठीक है। और भी बहुत सारी चीज़ें, कभी मार्केट में कोविड आ गया था, ठीक है, और इस साल भी इसमें गिरावट ही रही है। तो ये बहुत सारी चीज़ें हैं जिसकी वजह से, और बाकी छोटा शेयर है, इनमें प्रोमो ऑपरेटर्स के गेम चलते हैं तो जिसकी वजह जिसकी वजह से इनमें गिरावट देखने को मिल जाती है। पेनी शेयर में क्या है, एक्चुअली इनमें इतनी गिरावट होना नॉर्मल बात होती है। कितना है, 118 करोड़ का ही तो मार्केट कैप है। सर आप तो 88% की गिरावट को नॉर्मल बात बोल रहे हो। सर मैं पेनी शेयर में की बात कर रहा हूँ। मैं अगर आप किसी शेयर में पेनी बाय करते हो, पेनी शेयर में बाय करते हो तो उसमें ये सोच के चलना कि ये पेनी शेयर है, ये 99.99% भी गिर सकता है। सर हमें फिर बचना कैसे है? अगर आपने बाय किया तो आपने हाई लेवल पर बाय नहीं करना है, आपको कभी भी इन स्टॉक्स को यहाँ पर बाय नहीं करना है, क्योंकि ऑलरेडी रिटर्न निकाल के दे चुके हैं। यहाँ से गिरने के चांसेस 99% ज़्यादा होते हैं, 1% होते हैं कि यहाँ से शेयर ना गिरे, पेनी स्टॉक है, ठीक है। तो अब आप यहाँ पर बाय करोगे, मैं जैसे कि बता रहा था थंबनेल में आपने सही पढ़ा कि यहाँ गिरावट की जो टाइम था वो ख़त्म हो चुका है, ठीक है। क्योंकि मैं आपको एक चीज़ बता दूँ, आप स्क्रीन पर देख पा रहे हो, मैं यहाँ पर एक लाइन ड्रॉ करूँगा तो आप देखोगे ये वाली जो लाइन है, सॉरी मैं दोबारा ड्रॉ करता हूँ, ये वाली जो लाइन है ये इसको क्रॉस करती हुई मतलब इसके बराबर ही जा रही है। तो ये एक इसका स्ट्रॉन्ग सपोर्ट जोन है, ये वाला जो इस, इस, इसका वो है, ये वाला जो है ये एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट जोन है। यहाँ से शेयर नीचे नहीं गया है, देखते हो यहाँ से ऊपर ही आया था शेयर, ठीक है। एक तो रीज़न ये हो गया। दूसरा, मैं अगर वन ईयर का चार्ट, सॉरी सिक्स मंथ का चार्ट ओपन करता हूँ तो हम देखते हैं कि दोस्तों पिछली बार उसका रिजल्ट आया था, इसके सेल्स में कोई गिरावट नहीं हुई थी, सेल्स में वृद्धि ही हुई थी, लेकिन कंपनी को नेट प्रॉफिट में कमी आई थी, जिसकी वजह से इसमें और गिरावट देखने को मिली। ऊपर से मार्केट ने मार्केट ने भी साथ नहीं दिया, ठीक है, तो इसमें और गिरावट देखने को मिली। बाकी जो लोग यहाँ पर बाय करेंगे, ठीक है, उनको प्रॉफिट हो सकता है। प्रूफ के तौर पर मैं आपको बता दूं, यहाँ पर आप देखोगे इस जगह पे ये जो गिरावट हुई है, यहाँ से शेयर ने कितना रिटर्न निकाल के दिया है, तो आप देखोगे ये वाला जो रिटर्न है कम से कम साठ परसेंट का रिटर्न है यहाँ पर, ठीक है। मैं बिल्कुल हाइक पे आप करके देखोगे, ये बहुत ज़्यादा पास है तो हो नहीं पा रहा है, देखो हाँ सिक्सटी एट परसेंट का रिटर्न निकाल के दिया है। टाइम पीरियड देखिए एक बार इसका, उनतीस मार्च से लेकर के छः अप्रैल के बीच में ओनली कितना, 29 मार्च से लेकर के 6 अप्रैल के बीच में, मतलब लगभग 6-7 दिन के अंदर ही 70% का रिटर्न। ये टाइम कौन सा है दोस्तों? क्वार्टरली रिजल्ट का टाइम है। फोर्थ का क्वार्टर का जो रिजल्ट आया था मार्च में ही तो आया था, जनवरी फरवरी मार्च, फोर्थ क्वार्टर हो गया ना, तो उस टाइम पर इसमें तेज़ी देखने को मिली थी। ऐसे ही सेम थिंग यहाँ से आप देखोगे कंपनी 20% का रिटर्न निकाल के दे चुकी है। क्वार्टरली रिजल्ट जब आता है तो स्टॉक भागने लगते हैं, ठीक है। ये आप कई शेयरों में देख सकते हो इस चीज़ को। तो जिन लोगों के पास ये शेयर है तो लॉस तो बुक करना ही नहीं। लॉस बुक क्यों करना दोस्तों? अगर आप लॉस बुक कर रहे हो तो ये आपकी गलती है, आपको ये गलती नहीं करनी है। सबसे पहले तो आपको पैसा ही वही लगाना है स्टॉक मार्केट में, और स्टॉक मार्केट में भी पेनी शेयर में आपको पैसा भी वही, पैसा वही ही लगाना है, वही पैसा लगाना है जो आप ये सोच सको कि अगर ये 90% भी गिरेगा तब भी मैं इसको बेचूंगा नहीं, मैं इसमें से जब ये प्रॉफिट निकाल के देगा तब ही निकल के आऊँगा। अब आप कहोगे कि सर ऐसा कैसे होगा, होल्ड करो साले उसको, होल्ड करो उसको। तो एक्चुअली क्या है, आप उसको होल्ड करोगे तो कभी ना कभी इसमें ऑपरेटर सक्रिय होंगे, ठीक है। जब ऑपरेटर सक्रिय होंगे तो आप उसमें से बेच के निकल के बाहर आ जाओगे। तो मैंने आपको दो रीज़न बताए हैं, एक तो इसका मैक्सिमम चार्ट का हम सपोर्ट जोन देख रहे हैं उसके पास आ गया है और गिरावट ऑलरेडी बहुत ज़्यादा हो चुकी है। दूसरा क्वार्टरली रिजल्ट आने वाला है जिसकी वजह से इसमें तेज़ी देखने को मिल रही है। तो आप यहाँ पर बाय करके चल सकते हो। सर इतना बेकार स्टॉक है, आप इसमें बाय करने की सलाह दे रहे हो। मैं केवल लंबे समय के लिए नहीं, केवल एक महीने 15-20 दिन के लिए बाय करने की बोल रहा हूँ, उसके बाद बेच के निकल जाना, ठीक है। लंबे समय के लिए होल्ड करने का शेयर नहीं है। जो लोग पहले से फंसे हुए हैं उनको होल्ड करना चाहिए, ठीक है, क्योंकि कंपनी ने अनाउंसमेंट कर रखा है कि कंपनी इस साल के अंत तक फार्मास्यूटिकल बिजनेस में एंट्री करेगी और कुछ प्रोडक्ट भी लॉन्च करेगी जिस पर आर एन डी चल रही है, लगभग पूरे हो चुके हैं, ठीक है। मैंने, अगर आप मेरे चैनल को पहले से फॉलो करते हो तो मैंने इस पर कई वीडियो बनाए हैं जिसमें मैंने बताया भी है, दिखाया भी है कि कंपनी जो है इस साल के अंत तक कई 4-5 प्रोडक्ट लॉन्च करने वाली है। तो शेयर ऊपर आएगा, डेफिनेटली ऊपर आएगा। बस जिन लोगों के पास पहले से है उन्हें एक अच्छा खासा लॉस हो रखा है उन्हें होल्ड करना है। जो लोग फ्रेश एंट्री की सोच रहे हैं वो यहाँ बाय कर सकते हैं, थोड़ी सी क्वांटिटी हो सकता है एक महीने के अंदर ही आपको, जैसे कि पिछली बार पिछले क्वार्टर में आपको देखने को मिला है अच्छा खासा रिटर्न, ठीक है। ये वाला यहाँ पर 70% के लगभग, तो हो सकता है आपको एक महीने के अंदर ही आपको 30-40% का प्रॉफिट मिल जाए। तो थोड़ा सा पैसा लगा दो और उसके बाद बेच के निकल जाना, ठीक है दोस्तों। तो वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि आपके पास नोटिफिकेशन आ जाएगा। Thanks for watching and subscribe now.